मैं होदिपाली पटैल एंचल दी पटैल चैनल पूल contractors आज में केब बगस को हटांगे अपने घरने प्लाक्स को यह मैं आपको बताणगी मेली बगस होता है वह बहले किलर का कीड़ा होता है जो अपने साथ कीड़ा अपने फोलग यह पोर प्लाक्स da कर लेते हैं तो चलिए मैं शुरुआत करती हूँ लॉग कैसे करना है और वह और कैसे बढ़ाना है और यह यह देख रहे हैं कि यह देख रहे हैं कि यह देखल रहे हैं? लुझे लागे है आइ अब गाई पिछ दाना है मैं आपको बताती हूं एक लिट्र की स्प्रे बोटल लीजिक उसमें अपको फोड़ा इस्टा है और अपको इसमें एक लिट्र बोटल में आदा ढखकर नीम ऑईल डालना है यह आप मिक्स कर लिजे पहले अभी आपको इसमें हैं तो कहीं तो आदे टाइम ऑगा एक यह एक एक लिटर बोटले तो आपको कम से कम इसमें एक इचा मच एंग डालना है जाने हैं डालना की डालना है अब इसको अच्छे से मिक्स करके लेना है शेक करना अब को इसके विए तुरंट आप शॉर्क कर सकते हैं आपका जो भी मैलीबक्स वाला रहेगा ना प्लांट उसके आपकर सकते हैं अब यह है ना फूरा मैं इस पर स्प्रेग करोंगी तो इसका जो पानी है ना मतलब इसका जो नीमों का श्मेल है ना उसके वजह से यह निकल जाएग पूरा इसे आपको स्प्रेग करना है पूरे ब्लांट को जितने भी आपके प्लांट में मेली ब्लग सर्फ तो रहते रहेगे इसे अब इसको स्प्रेग करिए अब इसे नहीं प्लांट आए इसके वजह से पूरा स्प्रेग कर रहें हैं नीचे बट्के लिए ना प्लांट अर्सक ब हैसले हैसले है कि अब हमें यह जो प्लांट से इसमें हपते में एक बार यह जो स्प्रेय हैं हैंड वाश का और नीम ऑईल का यह आपको कम से कम हपते में एक बार करना है तब ही अच्छे से हट जाएगा और दूसरी बार देखिए अभी प्लांट के जो पत्ते हैं यह ग्रो कर रहे हैं इसलिए ऐसा लग रहे हैं अभी ग्रो करेंगे इसके वज़े से दिखेंगे छोटे-छोटे पत्ते आ रहे हैं तो अब हपते में एक बार इसको यह कर लीजे तीम हपते में यह वापस नहीं आएगा अथ है fakoo